दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में आज से 18 साल से ऊपर वालों को लगेगी कोरोना वैक्सीन, सरकार ने किया ऐलान। जी हां, बिहार में तेजी से बढ़ती कोरोना महामारी के बीच एक राहत की खबर सामने आई है। बिहार सरकार ने ऐलान किया है कि आज यानी 9 मई से बिहार में 18 से ऊपर के लोगों को वैक्सीन दी जाएगी। स्वास्थ्य विभाग ने तीन लाख पचास हजार डोज प्राप्त किया है। सरकार ने युवाओं को वैक्सीनेशन की पूरी तैयारी कर ली है। शनिवार को बिहार सरकार ने ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी है कि आज यानी 9 मई से 18 से 44 साल के लोगों के लिए टीकाकरण शुरू हो जाएगा। अगली बड़ी खबर, अस्पताल में भर्ती करवाने के लिए नहीं होगी कोरोना पॉजिटिव रिपोर्ट की जरूरत, केंद्र ने किया बड़ा बदलाव। देश में कोरोना वायरस की विकराल दूसरी लहर के बीच केंद्र सरकार ने शनिवार को कोविड 19 के इलाज को लेकर कई अहम बदलाव किए हैं। अब मरीजों को अस्पताल में भर्ती करवाए जाने के लिए कोविड 19 की पॉजिटिव रिपोर्ट की जरूरत नहीं होगी। पहले अस्पतालों में भर्ती करवाने के लिए कोविड की पॉजिटिव रिपोर्ट या फिर सीटी स्कैन की जरूरत होती थी। कोरोना मरीजों को कोविड सुविधाओं में भर्ती करवाने के लिए राष्ट्रीय नीति में संशोधन किया गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि कोरोना का संदिग्ध मामला अगर होता है तो उसे सीसीसी, डीसीएचसी या डीसीएचसी वार्ड में भर्ती किया जाए। किसी भी मरीज को सर्विस देने के लिए इनकार नहीं किया जाता है। इसमें ऑक्सीजन या आवश्यक दवाएं भी शामिल है, भले ही मरीज किसी दूसरे शहर का ही क्यों ना हो। इसके साथ ही मंत्रालय ने आगे जानकारी दी कि किसी भी मरीज को इस आधार पर प्रवेश देने से मना नहीं किया जा सकता है कि उसके पास उस शहर का वैलिड आईडी कार्ड नहीं है जहां पर अस्पताल स्थित है। अस्पताल में एंट्री जरूरत के हिसाब से होगी। अगली बड़ी खबर, जेडीयू एमएलसी तनवीर अख्तर का कोरोना से निधन, सीएम नीतीश ने जताया शोक, राजकीय सम्मान के साथ हुआ अंतिम संस्कार। जी हां, जेडीयू नेता और विधान पार्षद तनवीर अख्तर की कोरोना से मौत हो गई। कुछ दिनों से पटना के आईजीआईएमएस में भर्ती थे, जहां शनिवार को उन्होंने अंतिम सांस ली। तनवीर अख्तर जेडीयू अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के प्रदेश के प्रभारी थे। तनवीर अख्तर विधानसभा कोटे से 2016 में एमएलसी बने थे और उनका कार्यकाल जुलाई 2022 तक था। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने विधान पार्षद तनवीर अख्तर के निधन पर शोक व्यक्त किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि तनवीर अख्तर कुशल राजनेता थे, मिलनसार व्यक्ति थे तथा लोगों के बीच काफी लोकप्रिय थे।
बड़ी खबर, राज्य में मरीजों को राहत, ऑक्सीजन की किल्लत के बीच पीएमसीएच ने शुरू किया अपना प्लांट। जी हाँ, राज्य में ऑक्सीजन की किल्लत को देखते हुए पटना मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल यानी कि पीएमसीएच ने अपना खुद का ऑक्सीजन प्लांट शुरू कर दिया है। यह मरीजों के लिए राहत की खबर है। राज्य में ऑक्सीजन सप्लाई लगातार बहाल करने की कोशिश की जा रही है। इसी क्रम में पीएमसीएच के ऑक्सीजन प्लांट का उद्घाटन हो गया है। आपको बता दें कि पीएमसीएच में फिलहाल मरीजों के इलाज के लिए 800 से 900 ऑक्सीजन सिलेंडर की जरूरत पड़ती है। लिक्विड ऑक्सीजन प्लांट शुरू होने पर रोजाना 2000 से 2500 सिलेंडर भरे जा सकेंगे। इससे जरूरत पड़ने पर दूसरे अस्पतालों को भी मदद की जा सकती है। अगली बड़ी खबर, रेमडेसिविर के लिए बिहार का कोटा बढ़ा, पंद्रह जगहों पर ऑक्सीजन प्लांट लगाने की प्रक्रिया भी शुरू। जी हां, कोरोना काल में मरीजों के इलाज में इस्तेमाल होने वाले रेमडेसिविर इंजेक्शन का कोटा बिहार के लिए बढ़ा दिया गया है। जानकारी के मुताबिक केंद्र की तरफ से पहले 21 अप्रैल से 9 मई तक बिहार को आवंटित रेमडेसिविर इंजेक्शन का कोटा बढ़ाकर अब 21 अप्रैल से 16 मई तक एक लाख पचास हजार कर दिया है। वहीं केंद्र सरकार ने बिहार में 15 जगहों पर ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगाने की प्रक्रिया भी शुरू कर दी है। आपको बता दें कि जिन 15 जगहों पर ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगाने का काम शुरू हुआ है उनमें डेहरी, अनसोन, महुआ, रजौली, नरकटियागंज, महाराजगंज, जयनगर, जगदीशपुर, डुमराव, मसौढ़ी, पटोरी, बनमखनी, फारबिसगंज, सिमरी, बलिया, कहलगांव शामिल है। बड़ी खबर, राज्य में कोरोना काल में अनाथ हुए बच्चों को चाइल्ड केयर होम में रखा जाएगा। जी हाँ, बिहार में कोरोना का कहर जारी है। कोरोना संक्रमण से कई लोग की अब तक मौत हो चुकी है। इस महामारी से कई बच्चे अनाथ हो गए हैं। ऐसे बच्चों के लिए सरकार ने अहम फैसला लिया है। कोरोना संक्रमण से यदि किसी बच्चे के माता-पिता की मौत हो जाती है और उसकी देखरेख करने वाला कोई नहीं है, ऐसे बच्चों को चाइल्ड केयर होम में रखा जाएगा। इस संबंध में समाज कल्याण विभाग ने सभी डीएम को पत्र लिखा है। समाज कल्याण विभाग के निदेशक राजकुमार ने जिलों के डीएम को निर्देश दिया है कि अनाथ बच्चों को अविलंब चाइल्ड केयर होम में रखे जाने की व्यवस्था की जाए। बच्चे या बच्चियों को ट्रैफिकिंग में लगाए जाने की आशंका जताते हुए सरकार ने यह फैसला लिया है। साथ ही बच्चों की उम्र हिसाब से उन्हें चाइल्ड केयर होम में रखने की व्यवस्था कराई जाएगी। बड़ी खबर, सरकारी स्कूल के बच्चों की 10 मई से दूरदर्शन पर लगेगी पाठशाला, एनिमेशन के जरिए भी होगी पढ़ाई। जी हाँ, कोरोना की भयावह स्थिति को देखते हुए बिहार में सभी प्राइवेट और सरकारी स्कूलों को बंद रखा गया है। बच्चों की पढ़ाई बाधित न हो इस मकसद से शिक्षा विभाग ने सरकारी स्कूलों के बच्चों को दूरदर्शन के माध्यम से पढ़ाने का फैसला लिया है। शिक्षा विभाग के बिहार शिक्षा परियोजना परिषद द्वारा यूनिसेफ के सहयोग से इस पाठशाला का संचालन किया जाएगा, जिसका प्रसारण दूरदर्शन के डीडी बिहार चैनल पर सोमवार 10 मई से सुबह 10 बजे से 12 बजे के बीच किया जाएगा। कक्षा 9 एवं 10 के लिए सुबह 10 बजे से एक घंटे की कक्षा लगेगी, जबकि इसके बाद 11 से 12 बजे के बीच ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा की पढ़ाई से जुड़े कार्यक्रम प्रसारित किए जाएंगे। बिहार में मिले 12,948 कोरोना मरीज, आज छिहत्तर लोगों की मौत, पटना में चौबीस सौ अंठानबे केस। जी बिहार में कोरोना की रफ्तार कम होने का नाम नहीं ले रहा है, चारों ओर त्राहिमाम मचा हुआ है। राजधानी पटना की स्थिति सबसे भयावह है। शनिवार को बिहार सरकार की ओर से जारी ताजा आंकड़े के मुताबिक राज्य में पिछले 24 घंटे में कुल बारह हजार नौ सौ अड़तालीस नए कोरोना मरीज की पहचान की गई है, जबकि पिछले 24 घंटे में कुल छिहत्तर मरीजों की मौत हो चुकी है। बिहार में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर बड़ी तेजी से फैल रही है। सबसे ज्यादा पटना में मरीजों की संख्या पाई गई है। पटना में सबसे ज्यादा चौबीस सौ अंठानबे संक्रमित मरीज के अलावा बेगूसराय में पाँच सौ छियासी, समस्तीपुर में 560, नालंदा में 740 और पश्चिमी चंपारण में 578 नए कोरोना मरीज मिले हैं। बिहार में कल से बिना पैसा लिए मिलने लगा है सरकारी राशन, पीडीएस दुकानों पर दिखी भीड़। जी हां, 8 मई शनिवार से प्रदेश के सभी जन वितरण केंद्रों पर बिना पैसे लिए सरकारी राशन बांटा जा रहा है। मई माह में बिहार के पीडीएस उपभोक्ताओं को हर माह से दो गुना राशन मुफ्त में मिलेगा। आधिकारिक जानकारी के मुताबिक राज्य के लोगों को प्रति किलो चावल तीन रुपये और प्रति गेहूं के लिए लगने वाले दो रुपये प्रति किलो की कीमत पूरी तरह खत्म कर दी गई है। हालांकि यह केवल एक माह के लिए किया गया है। वहीं प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत मई और जून में प्रत्येक लाभार्थी को पाँच किलोग्राम खाद्यान्न अलग से मुफ्त में दिया जाना है। बड़ी खबर, राज्य में मनमाने वसूलों पर लगेगा लगाम, बिहार सरकार ने तय किया सिटी स्कैन के रेट। जी हाँ, कोरोना मरीज की सहूलियत के लिए नीतीश सरकार ने सिटी स्कैन की चार्ज तय कर दिए हैं। सरकार ने जो चार्ज तय किए हैं उनमें अब पच्चीस सौ रुपये और तीन हजार रुपये की दर से मरीजों को भुगतान करना होगा। सरकार ने अपने निर्देश में साफ तौर पर कहा है कि मरीजों से तय दर से ज्यादा राशि लेने पर नियमों के अनुरूप सख्त कार्रवाई भी की जा सकती है। आफत के बीच राहत की खबर, देश के 180 जिलों में एक हफ्ते से नहीं आया एक भी नया केस। भारत में कोरोना वायरस की दूसरी लहर का प्रकोप जारी है। हर दिन कोरोना वायरस के नए केस रिकॉर्ड बना रहे हैं और रोजाना मिलने वाले कोविड केस के आंकड़े भी चार लाख पार कर गए हैं। हालांकि कोरोना आफत के बीच देश के कुछ जिलों के लिए राहत की भी खबर है, क्योंकि वहां बीते कुछ समय में कोरोना के एक भी मामले सामने नहीं आए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों पर गौर करें तो देश में 180 जिले ऐसे हैं जहां बीते सात दिनों में कोरोना वायरस संक्रमण के एक भी मामले सामने नहीं आए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने कहा कि पिछले सात दिनों से देश के 180 जिलों में कोरोना का एक भी नया मामला नहीं देखा गया है। वहीं 18 जिलों ने पिछले 14 दिनों में कोई भी मामला दर्ज नहीं किया है। इसके अलावा पिछले 21 दिनों में चौवन जिलों में कोई नया मामला नहीं दिखा गया है। कोरोना से संक्रमित अस्सी हजार से अधिक रेल कर्मियों को 30 दिन का मिलेगा स्पेशल लीव, रेलवे बोर्ड से मिली मंजूरी। जी हाँ, रेलवे कर्मचारी यूनियन की पिछले एक वर्ष से चली आ रही मांग को रेलवे ने पूरी कर दी है। पूर्व मध्य रेल कर्मचारी यूनियन समेत अन्य रेल यूनियन की ओर से पिछले साल कोरोना की पहली लहर में ही कोरोना से पीड़ित रेल कर्मियों के लिए स्पेशल छुट्टी की मांग की गई थी, जिसे रेलवे बोर्ड ने मंजूरी दे दी है। इस संबंध में पूर्व मध्य रेल के मुख्यालय से भी पत्र जारी किया जा चुका है। रेल मुख्यालय द्वारा जारी पत्र के अनुसार पूर्व मध्य रेल के सभी पांच रेल मंडल में कोरोना से संक्रमित रेल कर्मचारियों को तीस दिनों का स्पेशल लीव मिलेगा, जो पहले मिलने वाली छुट्टियों से अतिरिक्त होगा। यह स्पेशल लीव एक अप्रैल 2021 से मान्य होगा। सोशल मीडिया पर आरजेडी ने खोला बिहार के स्वास्थ्य मंत्री के खिलाफ मोर्चा, ट्विटर पर मंगल पांडे इस्तीफा दो हुआ ट्रेंड। जी हां, बिहार में कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण के बीच विपक्षी दल राजद ने नीतीश सरकार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। राजद ने बिहार के स्वास्थ्य मंत्री से कोरोना के बढ़ते कहर के लिए जिम्मेदार ठहराया है और इस्तीफे की मांग की है। राजद नेताओं ने इसके लिए सोशल मीडिया पर ट्रेंड भी चलवाया है। आपको बता दें कि राजद ने सीएम नीतीश कुमार से मंत्री मंगल पांडे को बर्खास्त करने की अपील की है। राजद नेताओं ने इसी के साथ रिजाइन मंगल पांडे का हैशटैग भी चलाया है, जिसके बाद ट्विटर पर यह हैशटैग ट्रेंड करने लगा। बोधगया को कोरोना काल में विदेशी मदद, Germany, Australia, Canada, Vietnam, USA के लोगों ने उठाया मुफ्त ऑक्सीजन सिलेंडर का जिम्मा। जी हाँ, कोरोना काल में सबसे ज्यादा संकट लोगों की सांसों पर गहराया है। ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए लोग मारे मारे फिर रहे हैं। महात्मा बुद्ध की नगरी में आस्था रखने वाले विदेशी भक्त संकट की घड़ी में आगे आए हैं। Germany, Australia, Canada, Vietnam, USA के लोगों की मदद से जरूरतमंदों को ऑक्सीजन सिलेंडर उपलब्ध कराया जा रहा है। मुफ्त में सिलेंडर बांटे जाने का काम विदेशियों ने सिद्धार्थ कंपेशन ट्रस्ट की मदद से शुरू की है। सिद्धार्थ कंपेशन ट्रस्ट से Germany, Australia, Canada, Vietnam, USA सरीखे दस देशों के लोग जुड़े हैं। ये वे लोग हैं जो बौद्ध धर्म को पूरी तरह से अनुयायी हैं। बड़ी खबर, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने जारी किया हेल्पलाइन नंबर, शिकायत और मदद के लिए इस नंबर पर करें कॉल। बिहार में कोरोना वायरस के मामले में वृद्धि का सिलसिला जारी है। इसी बीच बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने शुक्रवार को ट्वीट करके लोगों के लिए एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। इस पर लोग 24 घंटे में कभी भी कॉल करके सहायता, सलाह या मदद मांग सकते हैं। मंत्री ने कहा, मिलकर संग कोरोना से जीतेंगे जंग। कोविड 19 के संबंध में शिकायत, सुझाव एवं परामर्श हेतु डायल करें 1070 कोविड 19 हेल्पलाइन नंबर। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि भारत में सबसे बड़ा पशु मेला किस राज्य और कहां पर लगता है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।